एक लड़के के एकसिडन के बाद वो उपने हस्पिटल की खिटकी से एक ब्यूटिफुल सी लड़की को देखता है देखते हुए उसने नोटिस किया कि उस लड़के ने किसी का मर्डर कर दिया है कहानी में ट्विस्ट दब आता है जब एक स्टेंजर का उसे मैसेज आने लग जाता है उसे उस मर्डर के बार में सब कुछ पता था अब आगे क्या होगा ये इस मूवी की मिस्ट्री है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2017 की एज ओफ इनोसंस ये मिस्ट्री थ्रिलर मूवी एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग ट्विस्ट और टर्स आते है तो अंदर इस वीडियो को जरू देखेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्रेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन क्यारिक्टर कैंग से इंट्रड्यूस होते है कैंग 19 येर्स है उसे अपने बाइक पर अलग-अलग प्लेसेस पर जाना अच्छा लगता है उसका मानना है हमें लाइफ में जो भी चीज़ करनी है जो भी चीज़ चाहिए वो जल्दी से कर लेनी चाहिए बाद में हमें पच्टाना न पड़े आज भी हो कही जा रहा था तब अचानक से आगे की गाड़ी से एक टायर नीचे गीरा ये कैंग के गाड़ी पर आ रहा था तो इस वज़े से उसका बैलन्स चला किया नीचे गिरकर उसका एक्सिडन्ट हो जाता है इसके वारे में उपने पैरेंट्स को बता कर वरी करवाना नहीं चाहता था तो उपने फ्रेंड्स को उसने कॉल किया उसके फ्रेंड्स उसे होस्पिटल में अनुमिट करकर उसका बहुत खैल रखते है इन फ्रेंड्स में एक लड़की है जिसका नाम है जूली पर हम इसे जूली बुलाएंगे क्योंकि ये सारे नाम complicated नहों जाये जुली के साथ उसका friend भी था जिसका नाम था Zao उसके friend ने उसे कहा कि तुम्हें इस तरिके से इतना जादılar गौमना नहीं चाहिए वो उन्हें भी वही बात बताता है कि life में में कुछ भी regret नहीं करना चाहता उसके bed के पास और एक patient था इस old man को diabetes बीपी है वो हमेशा होस्पिटल में रहता है उन्हें मेडिसिन देने के लिए एक नर्स आई और ये ओल्ड मैन उस पर भी लाइन मारा था नेक्सिन में हम देखते हैं कि जूली कैंग के पास आई हुई थी एक्च्छल में उसे बहुत लाइक करती है पर कैंग को इसके बारे में पता नहीं जूली ने उसे का कि तुम्हें धैंक्फुल होना जाए कि एक मेडिकल स्टूडन्ट तुमारी फ्रेंड है कैंग ने उसे का तुमारी इरिंग बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही है ये सुनकर जूली को बहुत अच्छा लगता है आज किल कैंग इस हॉस्पिटल में बहुत जादा बोर हो रहा था तो खिटके से हमेशा पाहर देखता है सामने एक बड़ा सा घर था उसमें उसने देखा तो एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी लड़की थी ये हमारी और एक में गारेटर है उसका नाम है जी है कैंग उसे देखकर बहुत इंट्रेस्टेड हो गया उसे सही से देखनी पा रहा था तो अपने फ्रेंड को कॉल लगा कर उससे एक स्कोप मंगा लेता है स्कोप मिलने के बाद कैंग हमेशा उसे देखने लग गया वो वंडर करता है कि उसका आवास कैसा है उसका नेचर कैसा है क्या उसका कोई बॉफ्रेंड होगा उसे अपने मोबाइल पर एक मैसेज आया जो एक स्टेंजर से था वो उससे बुच्छता है कि तुम हो कौन स्टेंजर ने कहा मैं तुम्हारे पास के कैफे से बोल रहा हूँ कैंग को एक मैसेज़स बहुत ही कैजूल लगे एक दिन जब वो घर पर नज़र अग रहा था तो उसने नोटिस किया कि एक आदमी घर के बाहर से अंदर देखता है को उन पर स्पाय करकर वहाँ से चला गया था घर के बाद जो कैफे है यही बड़ी आदमी काम करता है फिर से रात में कैंग जिया के घर पर देख रहा था तो वो नोटिस करता है उसके मदर और फादर में Force चल रही थी इस fight में फादर ने मदर को नीचे करा दिया इसके बाद मदर और जिया यह उसके रूम में गए एक कुछ डिसकस कर रही थे जिया फिर फिर से अपने फादर के पास आई उसके पास एक sharp object था तो अपने फादर को मारने वाली थी तभी उस ओल्ड मैन ने कैंग से उसका सकोप ले लिया कैंग क्या देख रहा है, वो भी देखना जादा था कैंग जिया को प्रोटेक करने के लिए उस ओल्ड मैन से उसकोप ले लेता है इन दोनों में थोड़ा सा जगड़ा आओ गया था जब उसने फिर से स्कोप से देखा तो जिया के फादर नीचे गिरे थे उनका बहुत सारा खून मेह चुका था जिया और उसकी मादर ये बलड को साफ कर रहे थे ये देखकर कैंग को बहुत ही शौक लगता है अगली दिन उसने और भी नज़र रखी फिर से कॉफी शौप वाला आदमी घर के बाहर आया था कैंग के वास उसके नर्स उसका चेक अप करने के लिए वो गहती है तुम आगे के घर पर नज़र रख रहे थे ओल्ड मैन ने मुझे बताया मैं समझ सकती हूँ आगे के घर में जो पास नहीं थी तो खुद चल कर उसे ढूनने लग जाता है उसने रूम में देखा कि नर्स किसे के साथ इंटिमेट हो रही है यह वही आदमी है जो नीचे का कॉफी शौप चलाता है कैंग को ठीक लगने के बाद रात में फिर से उसने जिया के घर पर देखा जिया एक बैक घसीटे घसीटे लेकर जा रही थी घर के पास की कंस्ट्रक्शन साइट में उसने इस बैक को गार दिया अगले दिन कैंग के फ्रेंड उसे मिलने के लिए आये हुए थे उनसे कहता है मुझे जरा बाहर घुमने के लिए जाना है वो कंस्ट्रक्शन साइट पर आया और चलते हैं कैफियोनर कहता है कि मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है कि जब फिर से ऑस्पिटल में आया तो नर्स उसे कहती है तुम्हारा रूम हम चेंच कर रहे हैं क्या बहुत जादा हो जाता है मुझे इसी रूम में रहना है अगर तुमने मुझे यहां रहने करता है घर बर भी जूली उसका खैल रख रही थी घर बर उसे एक मेल मेलता है जिसमें लिखा है कि मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो तुम ढेंजर में हो कैंग जिया को बहुत like करता है मर्डर के बाव जूद्ध वो उसे protect करना चाता है अब इसके बाद थोड़ी दिन बीट गए कैंग का प्लास्टर निकल चुका है वो फिर डारेक्ली जिया के घर के बाहर ही आता है जिया आज अपने वर्क के लिए जारा लेट हो चुकी थी तो उसके घर का सीकुरिटी कार्ड नीचे गिर गया यह कैंग ने देखा और यह लेकर वो घर के अंदर गुश गया कहर में सारी चीज़े देखते हुए वो जिया के रूम में आया उसके रूम में मैप लगा था जिस जगा पर वो जाना चाहती है इसमें सारी जगा पर पॉइंट करकर रखा है कैंग इमजिन करता है कैंग चा था कि जिया जिइस भी प्लेस पर जाया वहास during से पोस्ट कार् वो कैफे में गई और कैफे ओनर के पास रो रही थी इसके बाद वो जहां भी जाती है उसका पीछा करता है पीछा करते करते कैंग को फेसे स्टेंजर से मैसेज आया इसमें लिखा था मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो कैंग की जियावर नजर रखते हुए फोटो उसने निकाली हुई थी कैंग वंडर करता है कि हो कुन सकता है वो सब पर शक करने लग गया था इसके बाद वो जियावर का पीछा करते हुए जहां पर वो काम करती है वहाँ पर पहुच गया उसने नोटिस किया इस ऑफिस में वैकेंसी से हमेशा जिया के पास ही रहना चाता है उसे और भी जान लेना चाहता है तो इसी वज़े से यहाँ पर अपलाई कर देता है जॉब मिलने के बाद स्टीट पर जाकर अलग अलग लोगों के सर्वे लेने का उसका काम था यह सब्मीट करने के लिए जिया के पास आया जिया कहती कि तुमने बहुत ही कम सर्वेज ला कैंग कहता है कि जूली को भी बुला लो कैफे में कैंग ने देखा कि उसके होस्पिटल की नर्स कैफे ओनर और उसके फ्रेंड्स भी थे वो इनी सब पर शक कर रहा था उसने फिस स्टेंजर को मैसेज किया कि तुम्हे सब कर क्यों रहे हो स्टेंजर का रिपला है कि मैं स्टेंजर के पास बैठा हुआ था कंपणी की कुछ ऑफिसर डिसकस कर रहे थे कि जिया के फादर आजकल कंपणी में आ नहीं रहे है कंपणी के नाम पर उन पर बहुत बड़ा लोन है अब इसका क्या होगा यह सब सुनने के बाद कैंग जिया के पास आया उसे कहता है आज फादर सिब जरा बीमार है वो थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे इसके बाद नेक सीन में जिया लंच कर रही थी तो कैंग उसके पास आ गया उसे बुछता है क्या कल रात तुम फ्री हो उसे एक अच्छे से रेस्टॉर्ण में लेकर जाना चाता है तबी जिया की मदर स्टेंजर ने उसे भेजी हुई थी कैंग जल्दी से काउंटर रपोशता है कि यहां पर कौन बैटा था उसे पता जला कि एक लड़की थी जो ग्लासेस पहन थी उसकी फ्रेंट जुली भी ग्लासेस लगाती है तो उसे लग रहा था कि शायद वही होगी वो उसे वीडियो कौल लगाता है पर उसने देखा कि जुली अपने घर पर थी अगली दिन फिर जुली और कैंग यह दोनों डेट पर आए एक दूसरे से बात है करते हैं जुली ने का कि मैं इस वर्ड में अलग-अलग प्लेसेस घुमना चाहती हूं कैंग जी जी इस प्लेसेस पर जाकर आय है इनकी डेट बहुत अच्छी गई थी वो अब घर जा रही थी तो कैंग ने का तुम्हें घर तक छोड़ देता हूं उसने उसके स्टीट का भी नाम लिया था इस पर जुली बहुत ही सस्विशेस हो कि वो कहती है तुम्हें मेरे बारे में बहुत सारी चीज़े बताया है मैं कहा रहती हूं मैंने इसके बारे में तुम्हें नहीं बताया था क्यांग की चोरी पकड़ी के उसे honestly सब कुछ बताता है वो गयता है कि मेरा accident हुआ था तुम्हारे घर के सामने के हस्पिटल में था मैं तुम्हें फर्स टाइम देखा तो तुम मुझे बहुत अच्छी लगी थी मैं तुम में बहुत ही इंट्रेस्टेड हो गया मुझे जब पता चला कि तुम कहाबर काम करते हो तो तुम्हारे पास रह सकूं इसलिए मैंने वही पर जॉब ले लीा मैं तुम्हें बहुत लाइक करता हूं ये सब सुनकर जुली ने उसे गले लगा लिया इन द डारेकली कैफे ओनर से आकर बात करता है, वो से कहता है कि मुझे पता है कि तुम और जिया फ्रेंड हो, वो कोई स्टरबल में तुम्हें मुझे हेल्प करनी पड़ेगी, कैफे ओनर ने का कि जिया को पता है कि वो मुझे कहा डूंड सकती है, अगर उसे मेरी जरूरत होती तो यहां बर उसने एक साइन बना लिया पाज जो कैफे है इस कैफे का इस साइन था फिर वो इस कैफे में जाकर राद बर वेट करता है बाहर बारिश होने लग गई थी यही बर वो खड़ा ओकर वेट कर रहा था शुबा होने के बाद फाइनली जिया उसके पास आगी वो कह कैंग जिया को एक बीच दिखाने के लिए लेकर आया वह गहता है जिस दिन मेरा एक्सिड़न्ट हुआ था मैं इसी बीच पर आ रहा था मेरा एक्सिड़न्ट नहीं होता तो मैं तुमसे नहीं मिलता वह गहता है तुमसे मिलने के लिए फिर से मेरा एक्सिड़न्ट हो फिर एक्साइड हो जाता है होटेल का सारा बील जिया ने पेक किया ये फिर से बहुत एंजॉय करते है एक दिन घुमते गुमते कैंग को एक बाइक बहुत पसना आई जिया और कैंग अपने रूम में थे कैंग उसके ड्राइंग बना रहा था जिया बुछती है तुम मेरी के लिए जाते है कैंग फिर वंडर करता है कि जिया के पास इतने सारे पैसे आते कैसे है वह तो कोई भी क्रेडिट कार्ड विगरा भी यूज नहीं कर रही जिया इस बात को पूरी दरीके से इग्नोर कर देती है अब कैंग को फिर से स्टेंजर का मैसेज है इसमें लिखा कि जल्दी से फिर से टाउन में वापस आ जाओ वरना जिया ने जो भी क्या है इसके बारे में सब को बता दूंगा क्यांग इस स्टेंजर से मिलने के लिए सिटी में पहुचा पर जिया के मदर के बॉडिगार्ड उसे देख लेते हैं वह वहां से बागा पर बॉडिगार् थी वह बाहर आ जाए क्यांग भागते बागते जल्दी से वहां पर पहुच गया पर इस टेंजर वहां से भाग जाता है क्यांग इस गड़्डे को भढ़ने लग गया था पर कंस्ट्रक्शन वरकर ने नोटिस कर लिया यहाँ पर पुलीस वगरा बुलाय जाते यह गड़ बहुच गया निर्स पर बहुत ज्याहों चुक्ता था कैता है तुम्हें यह सब मेरे साथ कर क्यु रही हो गया था ले辭ी काथ कि लिए नाThis को गया पाथे जो भी हो रहा है यह सारी चीजे बताए जहाए में लगता है कि जिस टेंजर ने तुम्हें मैसेज किया है वो और इस बेबी को चुराने वाला एक ही परसन है तो मुझे बता है कि वो कोन है सेकुरिटी फुटे से में पता चल गया था कि बेबी को किस ने चुराया था डारेक्टर ने मुझे इसे रिपोर्ट करने से मना किय क्यूंकि उसकी daughter ही थी यह सुनने के बात कैंग directly जिया के पास बोचता है पर जिया के बात जूली आई हुई थी उसके हाद में acid है जूली बूचती है कि अपने फादर को मारने के बात तुमने body का क्या किया जिया ने कहा कि उस बैग में बच्चों के खिलोने थे जूली इस को मान दी नहीं तभी वहाँ पर कैंग भोच चुगा था जी स्टेंजर का कैंग को मैसेज आ रहा था यह जुली थी उससे कहती है तुम अपने आखों से जो भी देख रहे थे उस पर बिल्यू नहीं कर पा रहे थे मैं चाहती थी कि जिया के फादर की बॉड़ी मिलने के प्रैकर लगा दिया है जुली भी हमेशा उसका पीछा कर दे थी हमने मुवी में देखा था कि कैंग को जब शक आया था तो उसने जुली से डारेक्ली वीडियो कॉल पर बात की थी इसके इस्प्लेशन में जुली कहती है कि मेरा फ्रेंड ये सब करने में मुझे हेल्प कर जा था इनके पास और एक मोबैल था इस वज़े से कैंग कुछ भी फिगर आउट नहीं कर पाया जुली का फ्रेंड भी हाबर पहुच जाता है उसे समझाने की कोशिश करता है वो भी उससे बहुत प्यार करता था कैंग को जुली की फिलिंस के बारें पता नहीं था इसके जिलियो सौरी कहता है जिया भी उससे समझाने की कोशिश करती है कहती है तुम बहुत ही लगी हो सेल्फ सभी चैंड हो तुम्हें मेरी तरह किसी पर भी डिपेंड रहने की जरूत नहीं है वो कहती है मैं सिर्फ कैंग का फायदा उठा रही थी मैं मेरी लाइफ से बोर हो च साथ चली जाती है सब के जाने के बाद कैंग जिया से बात करता है कहता है तुमने अपने फादर को मार डाला पर फिर भी मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं परता तुमसे प्यार करता हो और तुम्हारे साथ रहना जाता हो जिया कहती कि अभी-भी मैंने तुम्हारे बारे म और अपना एक्सिडन्ट करवा दिया जिया उसके पास है कहती है यह सब तुम कर क्यों रहे हो गाड़ी से जिया के साथ उसके फादर में निकलते है फादर ने का तो इतने दिन तुम इसके साथ थी जिया कहती है क्या मुझे हग नहीं कि मैं किसी से प्यार कर सकूँ फादर जिया से गहते तुम जो जाओ वो कर सकती हूँ पर मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ चलो जिया कैंग के पास ही रुकी उसरा जो हुआ था इसके बारे में जिया उसे बताती है वो कहती है एक्चुल में वो आदमी मेरा फादर नहीं है मैं अगर उसके घर में रही तो लोगों को शक होगा इसलिए हमने उस टोरी बना दी है जिया और इस बिजनेसमैन की अलग रिलेशन है यह बिजनेसमैन उसे बहुत सारे पैसे देता है इसके बदले में जिया उसके साथ इंटिमेट होती है उसके घर में रहती है कैंग को बहुत बड़ा शौक लगा जिया कहती कि मैं प्रिगनन थी जिस रात तुमने देखा था मेरी और बिजनेसमैन की बीच में फाइट चल रही है उस रात में बहुत ज़्यादा डिस्टरब थी मेरी मदर को लग रहा था कि बिजनेसमैन अब मुझे छोड़ देगा इसी वज़े से वो गुसा हो गई थी पर उस बिजनेसमैन ने कभी भी जिया का साथ नहीं छोड़ा उस रात कैंग जब सकोप से नजर रग रहा था तभी ओल्ल मैन ने उसे सकोप ले लिया था उतने टाइम में बिजनेसमैन ने अपनी बिमारी की वज़े से खुन की उल्टिया की थी उसे कैंसर था इसके बाद उसका इलाज करने के लिए वो बिजनेसमैन वहाँ से चला गया था जिया बहुत ही डिस्टरब थी वो पहले ही अपने बेबी के लिए बहुत सारे खिलों ने लेकर आई थी तो सारे खिलों ने उसने बैग में डाले उसने अपने बेबी के सारे toys as a farewell पास के construction site में गार दिया यही सारी चीज़े कैंग ने देखी थी वो गहती मैं मेरी life में सिर्फ change आती थी और फिर वो कैंग से मिली कैंग पूछता है क्या कभी तुमने मुझे से प्यार किया था जिया इस पर गुझ भी नहीं बोलती जिया ने decide क्या है कि बिजनेसमैन के साथ ही रहना चाती है वो बैचार हार्ट ब्रोकन होकर वहाँ से चला क्या फिर से अपने college को continue करता है इसके बाद movie में directly 10 साल बीच चुके है वो फिर से जिया के घर के पास के कैफे में ही आया जिया अब वहाँ नहीं रहती वो कैफे ओनर को देखता है तो उसने अब नर्स के साथ शादी कर ली थी यो दोनों बहुत ही खुश थे कैंग ने उसे बात की जिया के बारे में बूचा café owner कहता है कि business man की last day में जिया ने उसका बहुत खैल रखा active man को उसकी company में उसके partner ने धोका दिया था यह case भी चल रहा था इसमें भी जिया ने उसे support किया यह case वो business man जीत गया बाद में उसकी date होगी और जिया घर छोड़ कर चली गी कैंग पुछता है कि अब वो कहा है कैफे उनर ने उसे का कि वो अलग-अलग प्लेसेश घूमती रहती है हर जगा से तुम्हारी लेक पोस्ट कार भेशती है उसे पता था कि कभी ना कभी तुम इस कैफे में वापस आओके है कैंग रियलाइस करता है यह 10 साल पहले उसकी एज़ कम थी उसकी एजुकेशन कंप्लीट नहीं थी जिया चाहती थी कि अपनी लाइफ में वो आगे जाए वो अब सक्सेस्पूल है और जिया की लोकेशन भी उसके पास है वो शूर था कि जब वो वहाँ जाएगा तो जिया उसका वेट कर रही होगी यह दोनों फाइनली एक दूसरे से मिल गए जिया हमेशा से उससे प्यार करती थी पर बिजनेसमैन बिमार था उसे इस तरीके से छोड़ कर वो नहीं जा सकती थी इसलिए उसने उसका खैल रखा कैंग को भी अपनी लाइफ डेवलोप करने का एक अच्छा सा चांस उसने दिया इसके बाद यह दोनों फिर से मिले है इसे के साथ इस मूवी के हैपी इंडिंग हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहतो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया प्लीज पिर से मिलेंगेशन आपका रहतो है झाल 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 झाल